चैप्टर नंबर 10 का एग्जाम्पल नंबर 10.2 आज हम देखने वाले हैं। इसका जो प्रीवियस एग्जाम्पल था 10.1, वहाँ पर हमने जो मिरर यूज़ किया था वो एक कॉन्वेक्स मिरर था, लेकिन इस एग्जाम्पल में जो हम मिरर यूज़ करने वाले हैं वो है कॉनकेव मिरर। तो आइए देखते हैं कि इस एग्जाम्पल में हमको क्या क्या दिया गया है और उसकी मदद से हमें क्या क्या फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर दिया गया है एक कॉनकेव मिरर। तो यहाँ पर मैं एक कॉनकेव मिरर को बना लेता हूँ ताकि हमको ये एग्जाम्पल समझने में बहुत ही ईजी हो जाए, ठीक है। तो ये हमारा एक कॉनकेव मिरर है और उसकी जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगी वो कौन सी होगी, तो कॉनकेव मिरर की अंदर की ये जो सरफेस है वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होगी, मतलब कि उसके सामने हमें ऑब्जेक्ट को रखना पड़ेगा और ये हमारी प्रिंसिपल एक्सिस होगी। तो आइए रीड करते हैं अब क्वेश्चन को। An object of 4 centimetre in size, 4 centimetre in size, इसका मीनिंग क्या हुआ कि हमें ऑब्जेक्ट की साइज दी गई है। ऑब्जेक्ट की साइज मतलब कि हमें ऑब्जेक्ट की हाइट दी गई है। तो एक इंफॉर्मेशन हमें मिली उसकी height is placed at 25 centimetre in front of a concave mirror. अब कॉनकेव मिरर के सामने 25 सेंटीमीटर पे हमने रखा है एक ऑब्जेक्ट को, मतलब कि इस मिरर से जो ऑब्जेक्ट है उसका डिस्टेंस है वो हमें दिया गया है। It means कि हमें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u की वैल्यू भी पता चल गई, ये हमें h की वैल्यू पता चल गई। फिर आगे लिखा है कि of a focal length 15 centimetre, मतलब कि ये जो हमारा मिरर है उसकी फोकल लेंथ को हम डिनोट करते हैं f से, उसकी वैल्यू हमें दी गई है 15 सेंटीमीटर। लेकिन एक बात याद रखिए कि क्योंकि ये एक मिरर का प्रॉब्लम है तो यहाँ पर हमें साइन कन्वेंशन को भी फॉलो करना पड़ेगा। तो जब आप ये सभी वैल्यूज लेंगे तो हम साइन कन्वेंशन को फॉलो करेंगे, प्लस या माइनस कैसी है वो हमें देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखेंगे हम जब वैल्यू पुट करेंगे तब। आगे क्या लिखा है कि at what distance from the mirror should a screen be placed in order to obtain a sharp image. मतलब कि हमने इसके सामने 25 सेंटीमीटर पे जो ऑब्जेक्ट रखा है उसकी इमेज हमें निकाली है, कैसी, शार्प। शार्प मतलब बहुत ही क्लीन इमेज हमें चाहिए। तो हमें जो हमारी स्क्रीन है वो हम इसके मतलब इस प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर किस डिस्टेंस के ऊपर हम हमारी स्क्रीन रखेंगे तो हमें जो इमेज है वो बहुत ही शार्प यानी कि बहुत ही क्लीन मिलेगा। तो वो हमें फाइंड करना है कि स्क्रीन को हमें कहाँ पर रखनी है, कहाँ पर रखनी है मतलब कि जो इमेज है वो हमें कहाँ मिलना चाहिए। तो इमेज का हमें डिस्टेंस फाइंड करना है तो उसको हम कहेंगे इमेज डिस्टेंस we। तो वी हमें यहाँ पर फाइंड करना है। और फिर लिखा है कि find the nature and size of the image. Nature मतलब कि जो इमेज है वो रियल है या तो फिर वर्चुअल है, इन्वर्टेड है या फिर इरेक्ट है, फिर वो डिमिनिश्ड है या तो फिर एनलार्ज हो गया है, वो हमें यहाँ पर उसका नेचर कैसा है या फिर साइज कैसा है वो हमें यहाँ पर फाइंड करने को कहा गया है। अब देखिए कॉनकेव मिरर के केस में उसके सामने यानी कि उसकी लेफ्ट साइड में अगर हम ऑब्जेक्ट को कहाँ पर रखते हैं तो सपोज यहाँ पर हमने ऑब्जेक्ट को रखा है तो उसमें से जो लाइट रेस है वो इस तरफ जाती है, ठीक है। ऐसे लाइट रेस जाती है और फिर इसे टकराने के बाद वापस जाती है और उससे हमें इमेज मिलती है। तो क्योंकि लाइट रेस राइट साइड में जा रही है तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में जो भी हम डिस्टेंस मेजर करेंगे उसको हम नेगेटिव लेंगे, और लाइट रेस की ही डायरेक्शन में अगर आप डिस्टेंस को मेजर करोगे तो उसको आप पॉजिटिव लोगे। ये हमने कहाँ पर सीखा था, साइन कन्वेंशन पे, तो ये उसको हमें फॉलो करना पड़ेगा जब भी हम इसकी वैल्यू सभी की पुट करेंगे तब। अब देखिए object of 4 centimetre in size, मतलब कि h हमें कितना दिया गया है, h is equal to है 4 सेंटीमीटर। अब ये पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, 4 सेंटीमीटर, देखिए ये हमें हाइट दी गई है 4 सेंटीमीटर, तो क्योंकि ये प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर हम मेजर कर रहे हैं इसलिए हम इसको लेंगे पॉजिटिव, तो ये होगा +4 सेंटीमीटर। फिर हमको दिया गया है कि 25 centimetre in front of the concave mirror, तो 25 सेंटीमीटर क्या है हमारी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। बाकी सारी चीज़ों को मैं मिटा देता हूँ, ठीक है, ये हमने सिर्फ एक्सप्लेनेशन के लिए ही बनाया था। तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट और ये पोल दोनों के बीच का ये हमारा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया जो है 25 सेंटीमीटर। अब देखिए ये पोल और ये ऑब्जेक्ट, तो पोल से इस तरफ हम डिस्टेंस मेजर करते हैं, यानी कि लाइट रेस ऐसे जा रही थी और हम डिस्टेंस उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में मेजर कर रहे हैं। तो क्योंकि हम पोल से लेफ्ट साइड में आ रहे हैं इस ऑब्जेक्ट को डिस्टेंस मेजर करने के लिए, इसलिए ये जो 25 है उसको हम क्या लेंगे, नेगेटिव लेंगे। तो हमारा u यानी कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, -25 सेंटीमीटर, ठीक है। साइन कन्वेंशन आपको पता होना चाहिए, वरना ये प्रॉब्लम है वो पूरा का पूरा गलत हो जाएगा। फिर हमको दिया गया है focal length of 15 centimetre. Focal length का मीनिंग क्या होता है, स्मॉल एफ, वो है 15 सेंटीमीटर। तो वो प्लस हो गया माइनस हो गया। देखिए फोकल लेंथ मतलब कि जो हमारी लाइट रेस है वो इस मिरर से टकराने के बाद किस पॉइंट के ऊपर मीट करती है या फिर किस पॉइंट के ऊपर फोकस होती है। तो फोकल पॉइंट इस मतलब कॉनकेव मिरर के लिए क्या होता है, उसके लेफ्ट साइड में होता है। तो यहाँ किसी एक पॉइंट के ऊपर उसका प्रिंसिपल फोकस है तो फिर फोकल पॉइंट होगा, और यहाँ पर उसका होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो फोकल पॉइंट और ये पोल इसके बीच का ये जो डिस्टेंस है उसको हम कहते हैं फोकल लेंथ, और वो हमें दी गई है कितनी, 15 सेंटीमीटर। तो ये भी देखिए पोल से हम ये फोकल लेंथ है वो ऐसे लेफ्ट साइड में मेजर कर रहे हैं, तो अगर हम लेफ्ट साइड में मेजर कर रहे हैं तो उसको हम क्या लेंगे, यस नेगेटिव लेंगे, इसलिए हमारी एफ भी है वो कैसी हो जाएगी, -15 सेंटीमीटर। और हमें फाइंड क्या करना है कि हमें जो स्क्रीन है वो हम कहाँ पर रखेंगे तो हमें शार्प इमेज मिलेगी, मतलब कि जो हमारी इमेज है उसका डिस्टेंस किस डिस्टेंस पे हमें इमेज मिलेगी वो हमें फाइंड करना है। तो उसको हम कैसे डिनोट करेंगे, v से, तो v कितना होगा वो हमें फाइंड करना है। और साइज ऑफ the image यानी कि h dash कितना होगा वो भी हमें फाइंड करना पड़ेगा। साइज ऑफ the image मतलब कि इमेज की हाइट कितनी होगी, हाइट ऑफ the image को हम डिनोट करते हैं h dash से, तो h dash कितना होगा वो भी हमें फाइंड करना है। तो देखिए हमारे पास u की वैल्यू है, f की वैल्यू है और v की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो हमारे पास लेंस का सॉरी मिरर का एक इक्वेशन है जो है 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U। ये आपने सीखा होगा मिरर फॉर्मूला में, 1 upon F is equal to 1 upon V plus 1 upon U। तो v को हमें यहाँ पर फाइंड करना है, तो इसके ऊपर से हम ऐसा लिख सकते हैं कि 1 upon V is equal to, ये पूरा का पूरा टर्म हम यहाँ पर ले जाएंगे, तो 1 upon F minus 1 upon U। तो आइए रखते हैं यहाँ से वैल्यू को, तो 1 upon V is equal to हमें मिलेगा 1 अपॉन एफ कितना है -15, तो 1 डिवाइडेड बाई -15, ये माइनस 1 अपॉन you कितना है -25, तो एक माइनस तो यहाँ पर है लेकिन u की भी वैल्यू कितनी है -25, तो फिर से एक माइनस आएगा तो -25। तो एक है ये -25 और ये माइनस, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा मिलके प्लस हो जाएगा। तो ये 1 अपॉन we हमको मिलेगा 1 upon -15 minus minus plus 1 upon 25। तो ये जो टर्म है वो ये देखिए नेगेटिव है और ये क्या है पॉजिटिव। तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कि 1 upon v is equal to 1 upon 25 minus, क्योंकि ये टर्म कैसा है माइनस है, तो इसको हम इसे राइट साइड में भी लिख सकते हैं, तो 1 अपॉन 25 माइनस 1 अपॉन 15। तो इसका अगर आपको सब्ट्रैक्शन करना है तो ये क्या हो जाएगा, तो इस दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये 25 इंटू 15, 25 इंटू 15 और ऊपर आ जाएगा ये 15 यहाँ पर जाएगा, 25 यहाँ पर जाएगा, तो 15 माइनस 25। तो ये क्या बचेगा कि 1 upon v is equal to, ये 15 में से 25 का माइनस करोगे तो यहाँ पर बचेगा -10 डिवाइडेड बाई 25 इंटू 15, तो ये 25 इंटू 15। तो ये हमें वैल्यू मिली 1 अपॉन we की। अगर हमें v की वैल्यू चाहिए तो इस पूरे को हमें ऐसे उल्टा करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा v is equal to 25 multiplied by 15 divided by -10। तो 25 को अगर आप 15 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपको मिलेगा v is equal to 375 divided by -10। तो नीचे -10 है, तो इसको आप ऐसा लिख सकते हैं कि v is equal to 10 से 375 को आप अगर 10 से डिवाइड करोगे तो ये क्या बचेगा 37.5, बट क्योंकि ये माइनस था तो ये माइनस साइन ऊपर आ जाएगा, तो v की वैल्यू हमें मिलती है -37.5 सेंटीमीटर। अब देखिए ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस था u वो कितना था 25 सेंटीमीटर, और इमेज का जो डिस्टेंस है वो कितना आया -37.5, मतलब कि इससे कितना आया ये बड़ा आया। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर था तो इमेज जो है वो इससे भी दूर जाएगा, मतलब कि यहाँ कहाँ पर होगा, ये 25 है तो 37 अप्रोक्सीमेटली इसे इतना दूर यहाँ पर कहीं आएगा। अब जो इमेज की साइज़ है, देखिए साइज़ हमें फाइंड आउट करनी है, तो हमारे पास मैग्निफिकेशन का क्या फॉर्मूला है, ये मिटा देता हूँ, ठीक है।
मैग्निफिकेशन का हमारे पास फॉर्मूला है कि m is equal to minus v by u, और एक दूसरा फॉर्मूला है हमारे पास m is equal to h dash divided by h। Magnification के लिए हमने दो फॉर्मूलाज बनाए थे, एक माइनस we by you और एक h dash by h। तो ये दोनों को अगर आप मिला दोगे तो हमें मिलेगा कि h dash, क्योंकि इसकी जो दोनों की लेफ्ट साइड है वो दोनों सेम है, तो इसकी राइट साइड है, दोनों को हम कंपेयर कर सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, h dash divided by h is equal to minus v by u। तो हमें फाइंड आउट करना है h dash. तो यहाँ पर से हम लिख सकते हैं कि h dash is equal to ये v, फिर ये h को आप यहाँ भेज दोगे तो ये हो जाएगा h divided by u, और यहाँ पर एक माइनस साइन था तो minus v h by u, ये हमें मिलेगा h dash का फॉर्मूला। तो आइए वैल्यू पुट करते हैं। तो h dash is equal to minus v की वैल्यू हमने अभी अभी निकाली माइनस 37.5, तो ये minus 37.5 multiplied by h, h यानी कि हाइट ऑफ the object, तो हाइट ऑफ the object यानी कि साइज हमें दी गई है कितनी, 4 सेंटीमीटर, और ये कैसी है, प्लस है, तो ये हो जाएगा 4 centimetre divided by u। U हमने कैसा कितना दिया है, u हमारे पास है माइनस 25 सेंटीमीटर। अब ये माइनस ये भी माइनस, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब ये 37.5 है, उसको अगर आप मतलब डिवाइड करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो रहा है तो आप क्या कीजिए, ऊपर नीचे 10 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस 37.5 को अगर आप 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा 375 और यहाँ पर ये 4 डिवाइडेड बाई 25। तो आइए इसको हम यहाँ पर कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये 375 multiply by 4 divided by 25। Okay, यहाँ पर ऊपर तो हमने 10 से मल्टीप्लाई कर दिया, लेकिन नीचे 10 से मल्टीप्लाई करना भूल गए। तो ये 375 और ये हो जाएगा 250, तो ये आ जाएगा 250। अब ये हो जाएगा, अगर हम 5 से ट्राई करें तो 5 इंटू 5 तो 25, तो यहाँ पर बचेगा 50 और यहाँ पर बचेगा 5 5 इंटू 7 तो 35, तो 2 और 5 5 50 25। ओके, तो यहाँ पर बचेगा 75। फिर एक बार आप 5 से उसको डिवाइड करोगे तो ये बचेगा 10, 10 इंटू 5 हो जाता है 15, और यहाँ पर बचेगा 5 1 5 तो बचेगा 2 5 5 15, तो ऊपर बचेगा 15 मल्टीप्लाइड बाई 4, तो ये हो जाएगा 60 डिवाइडेड बाई 10, तो ये बचेगा 6।
तो इसका जो फाइनल रिजल्ट आता है वो क्या आता है, 6। लेकिन वहाँ पर देखिए एक माइनस साइन भी है, तो फाइनली हमें जो h dash मिलेगा वो मिलेगा h dash is equal to, इसका रिजल्ट आया कितना, 6, लेकिन यहाँ पर एक माइनस साइन तो ये बचेगा -6। तो h dash क्या है, height of the image. Height of the image हमें मिली कितनी, 6 सेंटीमीटर। देखिए हाइट ऑफ the object कितना था, 4 सेंटीमीटर, h कितना था, 4 सेंटीमीटर, लेकिन h dash हमको कितना मिला, 6 सेंटीमीटर। तो देखिए ऑब्जेक्ट से जो इमेज है वो कैसा हो गया, बड़ा हो गया, और वो कैसा है, माइनस है। -6 का मीनिंग क्या हुआ कि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे अगर हम मेजर करेंगे तो उसका रिजल्ट हमें क्या मिलेगा, माइनस मिलेगा। तो -6 जो h dash मिला उसका मीनिंग ये हुआ कि जो हमारा इमेज है वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे होगा। तो सपोज यहाँ पर हमें इमेज मिल रहा था तो कुछ ऐसा हमें इमेज मिलेगा और उसकी जो हाइट है वो कितनी होगी, 6 सेंटीमीटर। क्योंकि ये प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे है इसलिए हमें कितना मिला ये -6 सेंटीमीटर। तो फाइनली हम उसके ऊपर से लिख सकते हैं कि उसका नेचर कितना हो, कैसा होगा। देखिए पहली बात तो जिस डायरेक्शन में, मतलब कि इस मिरर से जिस साइड में हमारा ऑब्जेक्ट था उसी साइड में हमें इमेज मिला है, उसका मीनिंग पक्का कि जो हमारा इमेज था वो कैसा होगा, वर्चुअल होगा, मतलब कि हमारा इमेज है वो वर्चुअल है। फिर उसकी साइज देखिए इंक्रीज हो गई ना, पहले कितनी थी, 4 सेंटीमीटर, उसका इमेज कैसा मिला हमें, 6 सेंटीमीटर का। मीन्स कि जो हमारा इमेज है वो कैसा है, एनलार्ज्ड, एंड वो इरेक्ट यानी कि सीधा है या फिर उल्टा हो गया है। तो देखिए प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे हमें इमेज मिला, मतलब कि वो कैसा हो गया होगा, उल्टा हो गया होगा। तो इसको हम लिख सकते हैं कि हमारा जो इमेज है वो कैसा है, इन्वर्टेड। तो ये तीन हमें उसकी कैरेक्टरिस्टिक मिल गई। नेचर, उसका नेचर क्या होगा कि ये वर्चुअल है। क्यों वर्चुअल है? क्योंकि जिस साइड में ऑब्जेक्ट है उसी साइड में क्या है, हमारा इमेज है, इसलिए वर्चुअल है। एनलार्ज क्यों है? क्योंकि हमारा ऑब्जेक्ट है वो 4 सेंटीमीटर का था और हमारा इमेज है वो 6 सेंटीमीटर का मिला, मतलब कि उसकी जो हाइट है वो इंक्रीज हो गई, हाइट इंक्रीज हो गई मतलब कि वो एनलार्ज हो गया, बड़ा हो गया। और इन्वर्टेड है, क्यों इन्वर्टेड है? क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे हमें उल्टा जो है वो इमेज मिलता है, इसलिए वो कैसा है, इन्वर्टेड हो जाएगा। तो ये हमारा प्रॉब्लम सोल्व हो गया 10.2। ये दो एग्जाम्पल में से एक आ सकता है एग्जाम में, क्योंकि एक कॉनकेव मिरर वाला था और एक कॉन्वेक्स मिरर वाला था। तो ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक के अंदर। Bye bye.